Delight IAS के इस मंच पर मैं कीवी सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम NCERT summary course में क्लास इलेवेंथ की पॉलिटिकल साइंस के अध्याय छः न्यायपालिका के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम न्यायपालिका, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, मौलिक क्षेत्राधिकार, रिट संबंधी क्षेत्राधिकार, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम ये देखेंगे कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता का क्या अर्थ है, अधिकारों की सुरक्षा में न्यायपालिका की क्या भूमिका है, इसके साथ साथ संविधान की व्याख्या में किस प्रकार की भूमिका है और भारत की संसद और न्यायपालिका के बीच में किस प्रकार के संबंध हैं और किस तरीके से ये चीज़ें होती हैं। ठीक है, न्यायपालिका हमारे देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, बहुत ज़रूरी है, जिससे हमें अप न्यायपालिका से हमारे देश में एक तरीके से बैलेंस बना हुआ है। ठीक है, एक क्या कार्यपालिका और विधायिका एक दूसरे पर निर्भर है, लेकिन न्यायपालिका हमेशा से इससे अलग रही है और मूल अधिकारों के हनन के क्षेत्र में या अन्य चीज़ों में न्यायपालिका हमेशा से बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। और फिर हम आते हैं पेपर के पैटर्न के अकॉर्डिंग या फिर अपने यूपीएससी या पीसीएस के लेवल के अकॉर्डिंग जब हम देखते हैं तो न्यायपालिका से जुड़े हुए सवाल हमें चैप्टर्स के जुड़े हुए सवाल हमें पेपर में कई बार देखने को मिलते हैं। ठीक है, इनसे जो जनहित याचिका है, रिट है या किस तरीके की जो चीज़ें हैं या मूल अधिकार के क्षेत्रों में न्यायपालिका किस तरीके का कार्य करती है, ये सारी चीज़ें हमें अपने पेपर में देखने को मिलती है। जब हम प्रीवियस ईयर के पेपर देखते हैं तो हमें इनसे जुड़े सवाल देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो फिर हम सबसे पहले बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ और सबसे पहले देखते हैं हम अपने प्रश्न को। देखते हैं संविधान में न्यायपालिका का क्या कार्य है। संविधान की व्याख्या करना, विवादों को हल करना, एक या दो या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका उत्तर मैं आपको वीडियो खत्म होने पर बताऊंगी। हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ और हम देखते हैं न्यायपालिका के बारे में। न्यायपालिका क्या है? जैसे कि मैंने आपको सबसे पहले बताया था जब विधायिका वाला चैप्टर पढ़ा था तो हमारे सरकार के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। न्यायपालिका सरकार का तीसरा अंग है और सबसे महत्वपूर्ण अंग है, जिसमें विभिन्न व्यक्तियों या निजी संस्थाओं ने आपसी विवादों को हल करने के पंच के रूप में देखा जा सकता है। यह कानून की रक्षा करते हैं इन्हें और ये कानून की सर्वोच्चता भी सुनिश्चित करते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि न्यायपालिका किसी भी प्रकार से किसी राजनीतिक दबाव से मुक्त हो, मतलब राजनीतिक दबाव किसी भी प्रकार का न्यायपालिका के ऊपर ना हो। हर समाज में व्यक्तियों के बीच में जितने भी प्रकार के या समूहों के बीच में जब कोई विवाद उठते हैं तो इन सभी विवादों को हल करने के लिए ये संस्था का निर्माण किया गया है। सभी विवादों को कानून के सिद्धांत पर आधारित संस्था द्वारा ही हल किया जाना चाहिए। कानून के शासन का भाव ये है कि भारत में उपस्थित सभी व्यक्ति को बराबर का कानून, एक समान ला, कानून लागू हो। देखिए, हमारे भारत में अनेक प्रकार के लोग रहते हैं, अनेक स्तर के लोग रहते हैं, बहुत अमीर, बहुत गरीब, स्त्री, पुरुष, जाति विभा अनेक प्रकार की जाति, उपजाति के लोग रहते हैं, ठीक है। तो लेकिन कानून न्यायपालिका की नज़र में सभी व्यक्ति एक समान है। न्यायपालिका की यही भूमिका है कि वह कानून के शासन की रक्षा करे और कानून की सर्वोच्चता को सुनिश्चित करे, ठीक है। और न्यायपालिका व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा करते ही करती है और उसके साथ साथ विवादों को कानून के अनुसार हल करती है और यह सुनिश्चित करती है कि लोकतंत्र बना रहे, लोकतंत्र की जगह किसी एक व्यक्ति या किसी एक पार्टी की जगह ना हो, ठीक है। अब हम देखते हैं भारत में न्यायपालिका की स्वतंत्रता किस तरीके से है या किस तरीके से भारत में न्यायपालिका की स्वतंत्रता बनाई रखी है। सरकार के जैसे दो अन्य अंग हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, विधायिका और कार्यपालिका। ये किसी भी तरीके से न्यायपालिका के किसी भी कार्य में बाधा नहीं पहुंचाए ताकि वह ठीक ठाक ढंग से कार्य कर सके। सरकार के अन्य अंग भी न्यायपालिका के निर्णयों में हस्तक्षेप ना करे और न्यायाधीश बिना किसी भेदभाव या भय के अपना कार्य आराम से कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी इसी वजह से लो जो है न्यायपालिका वह देश के संविधान और लोकतांत्रिक परंपरा के और जनता के प्रति हमेशा से जवाबदेह है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता का अर्थ है कि वह स्वेच्छाचारिता और उसमें उत्तरदायित्व का अभाव नहीं है। न्यायपालिका हमारे जो देश में लोकतांत्रिक संरचना का ही एक हिस्सा है, ठीक है। न्यायपालिका को किस तरीके से स्वतंत्रता दी जाती है, इसके लिए भारत के संविधान में अनेक प्रकार के उपाय किए गए हैं, ठीक है। और इसमें न्यायाधीशों की नियुक्ति से लेके उनके आ, किस तरीके से उनको हटाया जाएगा या कितनी भी चीज़ें होंगी, यह उसमें यह सुनिश्चित किया गया है कि इनकी नियुक्तियों में किसी द, जो दल, किसी दल की मतलब जो रूलिंग पार्टी है या इन चीज़ों की राजनीति की कोई भूमिका ना रहे, ठीक है। इसलिए हमें जो न्याय न्यायाधीशों की नियुक्ति के जो उपाय बताए गए हैं या जिस तरीके से उनकी जो चीज़ें बताई गई हैं उसमें यह हमेशा देखने को मिलता है। अब हम देखते हैं जब न्यायपालिका का स्तर देखते हैं, देखिए न्यायपालिका तीन स्तर पर बटी हुई है। न्यायपालिका की स्थापना की बात करते हैं सबसे पहले भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी, जिसके तहत भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना 1 अक्टूबर 1937 में की गई थी। इसके प्रथम न्यायाधीश जो थे वह सर मॉरिस गेवर थे और भारत की आज़ादी के बाद उच्चतम न्यायालय का उद्घाटन दिल्ली में 28 जनवरी 1950 को किया गया था। अच्छा, जो न्यायपालिका की जो संरचना है वो पिरामिड रूपी संरचना है। देखिए, सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय है, फिर उच्च न्यायालय है, फिर जिला न्यायालय है और फिर अधीनस्थ न्यायालय है।
ठीक है, इसी तरीके से हमें यहाँ पर न्याय, न्यायाधीशों की नियुक्ति देखने को मिलती है और न्याय की प्राप्ति का देखने का हमें तरीका मिलता है। फिर हम देखते हैं जैसे किस तरीके से ये चलता है। तो देखिए, सबसे पहले फौजदारी और दीवानी के जो मुकदमे होते हैं वह अधीनस्थ अदालत में दिए दायर किए जाते हैं या उसमें दायर करके उनके मुकदमों पे वहाँ पे विचार किया जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद ये फैसला जिला अदालत में आता है जिसमें दायर मुकदमों की सुनवाई होती है और निचली अदालत पर लिए गए फैसलों की जो अगर कोई अपील करता है तो उसकी भी सुनवाई की जाती है। इसके साथ साथ गंभीर किस्म के मामलों की भी ये कुछ सुनवाई करता है। उसके बाद हम उच्च न्यायालय में आते हैं जो हर स्टेट वाइज अलग अलग होता है। इसमें निचली अदालतों के फैसले पर दी गई सुनवाई, अपील पर सुनवाई की जाती है। मौलिक अधिकार को जो बहल, बहाल करने की जो रिटें जारी की जाती हैं वह इसके द्वारा की जाती हैं और राज्य के क्षेत्राधिकार में आने वाले मुकदमों का निपटारा भी इसी के अदालत पे किया जाता है। और इसके साथ साथ यह अपने अधीनस्थ न्यायालयों के पर्यवेक्षण और नियंत्रण का भी कार्य करता है। फिर आता है भारत का सर्वोच्च न्यायालय। देखिए, इसके फैसले सभी अदालतों में मान्य होते हैं तथा यह उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का तबादला तक करवा सकता है। यह किसी भी अदालत का मुकदमा अपने पास मंगा सकता है। मतलब अधीनस्थ न्यायालय में भी कोई कोई केस चल रहा है तो वह अपने पास मंगा सकता है। वह किसी उच्च न्यायालय में चल रहे मुकदमे को किसी दूसरे उच्च न्यायालय के में भी पास कर सकता है। ठीक है, और अब देखते हैं एक और चीज़, अगर कोई फैसला अधीनस्थ न्यायालय ने जैसे लिया है और आपने नहीं माना, आप जिला में गए, जिला से उच्च में गए, उच्च से सर्वोच्च न्यायालय में गए, अगर कभी अधीनस्थ न्यायालय का बताया हुआ कोई भी कोई भी फैसला गलत सिद्ध कर दिया जाता है ऊपर किसी भी न्यायालय द्वारा, तो वह केस वापस दोबारा ही अधीनस्थ न्यायालय में आ जाता है और फिर वहाँ पे उसे वह फैसला देना पड़ता है। ठीक है, देखिए जो भारत का जो संविधान है वह एकीकृत न्यायिक व्यवस्था की की स्थापना करता है। इसका क्या अर्थ है? इसमें यह अर्थ है कि विश्व में अन्य जितने भी संघीय देश हैं उसके विपरीत भारत में प्रांतीय स्तर पर अलग से न्यायालय नहीं है। भारत में न्यायपालिका की जो संरचना है वह पिरामिड की तरीके, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जिसमें सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय, फिर उच्च न्यायालय, फिर जिला और फिर अधीनस्थ न्यायालय है। और यह जो जितने ऊपर के न्यायालय होते हैं वह नीचे के न्यायालयों की देखरेख करते हैं और उनके कामों पर निगरानी रखते हैं। अच्छा, अब हम देखते हैं सर्वोच्च न्यायालय में किस तरीके से लोगों का गठन किया, लोग सर्वोच्च न्यायालय का किस तरीके से गठन किया गया है, उसमें किस तरीके से नियुक्ति की जाती है और क्या योग्यता है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि कब 28 जनवरी 1950 में सर्वोच्च न्यायालय का गठन हुआ। सर्वोच्च न्यायालय का गठन के बारे में संविधान के अनुच्छेद 124 एक में प्रावधान दिया गया है। इसके तहत मूल संविधान में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की जो संख्या है वह एक मुख्य न्यायाधीश तथा सात अन्य न्यायाधीशों को मिलाकर कुल आठ रखी गई है, जिसको समय के साथ बढ़ाया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या, क्षेत्राधिकार, न्यायाधीशों के वेतन एवं शर्त निश्चित करने का जो अधिकार है वह केवल संसद को है। इस संसद शक्ति का प्रयोग करके संसद ने समय समय पे इनकी संख्या को बढ़ाया है और प्रेजेंट टाइम में हम देखते हैं तो न्यायाधीशों की कुल संख्या इकतीस है। अच्छा, न्यायाधीश के रूप में कौन नियुक्त हो सकता है? देखिए, न्यायाधीश के रूप में क्या नियुक्त होने की क्या योग्यताएं हैं, वह क्या है? न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने वाले व्यक्ति को वकालत का अनुभव होना चाहिए, वह कानून का विशेषज्ञ होना चाहिए, इसका कार्यकाल जो होता है वह निश्चित होता है, ठीक है। और यह अपने सेवानिवृत्त होने तक अपने पद पर बने रहते हैं। विशेष परिस्थिति में न्यायाधीशों को हटाया जाता है और न्यायपालिका किसी भी तरीके से विधायिका या कार्यपालिका पर वित्तीय रूप से निर्भर नहीं होती है, ठीक है। और इनका तजुर्बा क्या होना चाहिए? उच्च न्यायालय में या तो उन्होंने न्यायाधीश के रूप में पाँच वर्ष तक कार्य किया हो या दस वर्ष का इनका वकालत का तजुर्बा हो। और इसके साथ हम यहाँ पे देखते हैं कोलिजियम व्यवस्था देखने को मिलती है। राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों और राज्यों के उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सलाह पर नियुक्ति करता है, ठीक है। कोलेजियम व्यवस्था के बारे में यह है कि इसका संविधान में कहीं पर कोई उल्लेख नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय के पांच सबसे वरिष्ठ जो जज होते हैं वह इसके सदस्य होते हैं और इस समय इनके नियुक्ति के लिए कोई सीमा निर्धारित नहीं होते हैं और ये जजों की नियुक्ति और स्थानांतरण के लिए एक बहुत बड़ी योग्यता देते हैं। और फिर हम देखते हैं कि मंत्रिमंडल, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और भारत के मुख्य न्यायाधीश, ये सभी न्यायिक नियुक्ति की प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। मुख्य न्यायाधीश के संदर्भ में यह भी परंपरा है कि सर्वोच्च न्यायालय के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश को मुख्य न्यायाधीश चुना जाता है, लेकिन भारत में इस परंपरा को कई बार तोड़ा भी गया है। कई बार नहीं, सिर्फ दो बार तोड़ा गया है, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी सीजीआई से इसकी सलाह पर ही करता है, ताकि न्यायालय की स्वतंत्रता और शक्ति का संतुलन दोनों ही अच्छे से बना रहे, ठीक है। और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। भारत के राष्ट्रपति उन्हें शपथ दिलाता है। अच्छा, यहाँ पे ये वाइस वर्सा है, भारत का राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ दिलाता है और राष्ट्रपति को भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश ही शपथ दिलवाते हैं। अब हम देखते हैं जजों को हटाने की प्रक्रिया किस तरीके की प्रक्रिया चलती है। देखिए, सब जो संवैधानिक अनुच्छेद है या संवैधानिक प्रावधान है उसके स्तर पे इनका महाअभियोग में शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, लेकिन बोलचाल की भाषा में यही प्रयुक्त किया जाता है। इसके लिए 124 और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए 218 के तहत यह प्रक्रिया पारित की गई है। संसद के दोनों सदनों में यह प्रस्ताव राष्ट्रपति के आधार पर ही आता है, ठीक है। और यह किसी भी सदन में रखा जा सकता है।
लोकसभा में न्यूनतम सौ सदस्यों द्वारा एक हस्ताक्षरित नोटिस, मतलब उनके साइन का एक नोटिस होता है जिसे अध्यक्ष को सौंपना पड़ता है। फिर वह राज्यसभा में या या तो राज्यसभा में या तो यह लोकसभा में आया हो या राज्यसभा में पाँच पचास सदस्यों द्वारा ये नोटिस सभापति को सौंपा जाता है और नोटिस के संदर्भ में अध्यक्ष और सभापति सूचना की जांच कर सकते हैं। जांच के जांच के आधार पर प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार किया जाता है। ठीक है, फिर आता है दूसरा स्टेज, उसमें क्या किया जाता है, प्रस्ताव को स्वीकार किए जाने की स्थिति में अध्यक्ष सभापति द्वारा तीन सदस्यीय समिति का गठन करता है, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश आते हैं, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं और प्रख्यात कोई न्यायविद होते हैं। न्यायविद मतलब कोई अच्छे जिनको कानून की समझ हो। और इसके बाद इनकी आरोपों की जांच की जाती है। इस आरोपों की जांच के बाद जो रिपोर्ट होती है वह वापस से लोकसभा के अध्यक्ष या उपसभापति को सौंप दी जाती है। और इस रिपोर्ट में यदि कदाचार या मतलब एक तरीके से कुछ भी गलत कार्य पाया जाता है तो इस प्रस्ताव को विचार और चर्चा के लिए सदन में रखा जाता है। ठीक है, और अगर राष्ट्रपति सॉरी न्यायाधीश को हटाना है तो इसको हटाने का जो प्रस्ताव है वह दोनों सदनों द्वारा पारित किया जाएगा। सदन के कुल सदस्यों का बहुमत और सदन में उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों का दो बटे तीन बहुमत से पारित किया जाता है। ठीक है, और इस प्रकार अगर इसको पारित कर दिया जाता है तब यह प्रस्ताव राष्ट्रपति को भेजा जाता है और राष्ट्रपति तब न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया या उनकी हटाने के आदेश को जारी करते हैं। ठीक है, तो ये बहुत लंबा प्रोसेस है। अच्छा, अब हम आते हैं कि भारत में किस तरीके से जो सर्वोच्च न्यायालय है उसको क्या-क्या अधिकार हैं, किस तरीके के अधिकार दिए गए हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मौलिक अधिकार। मौलिक क्षेत्राधिकार का अर्थ है कुछ मुकदमों की जो सुनवाई है वह सीधे सर्वोच्च न्यायालय कर सकता है। ऐसे ऐसे जो केस होते हैं इसमें निचली अदालतों की सुनवाई ज़रूरी नहीं होती है। यह अधिकार उसे संघीय मामलों से संबंधित सभी विवादों में एक निर्णायक भूमिका देता है। ठीक है, और संघ और राज्यों के बीच में होने वाले विवादों और विभिन्न राज्यों के आपसी बंटवारे के बीच में भी ये निपटारा करता है। फिर आता है हम देखते हैं रिट संबंधी क्षेत्र। रिट संबंधी में मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के रोकने के लिए सर्वोच्च न्यायालय अपने विशेष आदेश रिट के रूप में दे सकता है। उच्च न्यायालय भी रिट जारी कर सकता है। अच्छा, यहाँ पे ये पॉइंट ये भी है कि सर्वोच्च न्यायालय के साथ साथ उच्च न्यायालय भी अपनी रिट जारी कर सकता है। इन रिटों के माध्यम से न्यायालय कार्यपालिका कुछ करने या ना करने का आदेश दे सकता है। फिर आता है अपीली क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय अपील का उच्चतम न्यायालय है। कोई भी व्यक्ति उच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सीधे सर्वोच्च न्यायालय में जाके अपील कर सकता है, लेकिन इसके लिए उच्च न्यायालय को यह प्रमाण पत्र देना पड़ता है कि वह सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। अपीली क्षेत्राधिकार का क्या अर्थ है? उसका यह अर्थ है कि सर्वोच्च न्यायालय पूरे मुकदमे पर पुनर्विचार करेगा और उसके कानूनी मुद्दों की दोबारा जांच करता है। फिर आता है सलाह संबंधी क्षेत्राधिकार। जनहित के मामलों और कानून के मसलों पर यह राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है, लेकिन राष्ट्रपति इनकी सलाह मानने के लिए बाध्यकारी नहीं है, ठीक है। और इसके अतिरिक्त परामर्श में वह कई बार अपनी टिप्पणी करता है या किसी भी प्रकार की किसी चीज़ पर टिप्पणी कर सकता है। अच्छा, इनके विशेषाधिकार क्या हैं? कुछ विशेषाधिकार भी प्राप्त है इन्हें। क्या किसी भारतीय अदालत के दिए हुए फैसले पर स्पेशल लाइफ पिटीशन के तहत ये सुनवाई कर सकता है। और भारत में जो न्याय स्वीकृति का मुख्य साधन है, जैसे कि जिसे जनहित याचिका कहते हैं, उसके तहत यह अपने आसानी से किसी भी फैसले पर पहुँच सकता है। और किसी भी, हम ये भी देखेंगे कि सर्वोच्च न्यायालय किसी भी न्यायालय से कोई भी केस में जानकारी प्राप्त कर सकता है और कोई भी केस डायरेक्ट अपने अंडर में ले सकता है। अब हम देखते हैं कि उच्च न्यायालय की किस प्रकार से नियुक्ति हुई है और उच्च न्यायालय का गठन कैसे हुआ है। संविधान के जो अनुच्छेद भाग दो हज़ार भाग छः के अनुच्छेद 214 से 232 में राज्यों के उच्च न्यायालय के बारे में प्रावधान किया गया है। यह राज्य का सबसे बड़ा न्यायालय होता है। प्रत्येक उच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा एक ऐसे ही अन्य न्यायाधीश होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति समय समय पर नियुक्त करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या निश्चित नहीं है और जिसे कह सकते हैं कि समय अनुसार या आवश्यकता अनुसार राष्ट्रपति द्वारा बढ़ाया जा सकता है। इनकी क्या, किस तरीके की इनकी योग्यताएँ हैं, वही वह भारत का नागरिक होना चाहिए, वह किसी उच्च न्यायालय के किसी पद पे पाँच वर्ष तक न्यायाधीश रह चुका हो या वह किसी या अधिवक्ता रह चुका हो। इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि ये पैंसठ वर्ष तक अपनी आयु अपना पद धारण कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमें दो पक्ष देखने को मिलते हैं। एक दीवानी पक्ष होता है जिसमें अधीनस्थ न्यायालय का पद होता है, जिसे मुंसिफ अदालत भी कहते हैं, और दूसरा फौजदारी पक्ष होता है जो मुख्य न्यायिक दंडकारी अधिकारी का न्यायालय होता है, ठीक है। अब हम जानते हैं न्यायिक पुनरावलोकन के बारे में। यह चीज़ जो है ये हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है और ये किस तरीके से भारत के संविधान को की संरचना को सुरक्षित करके रखती है। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ है सर्वोच्च न्यायालय किसी भी कानून की संवैधानिकता की जांच कर सकता है। यदि वह संविधान के विपरीत हो तो उसे हम गैर संवैधानिक वह घोषित कर सकता है। संघीय संबंधी केंद्र राज्य संबंध के मामले में सर्वोच्च न्यायालय इस शक्ति का प्रयोग कर सकता है। इसके साथ साथ न्यायपालिका विधायिका द्वारा प्राप्त कानूनों की और संविधान की भी व्याख्या करता है और प्रभावशाली प्रभावशाली ढंग से संविधान की रक्षा करता है। इसके साथ वह नागरिकों की रक्षा करता है और जनहित याचिका द्वारा नागरिकों के अधिकारों की रक्षा में न्यायपालिका की शक्ति में लगातार बढ़ोतरी हुई है, ठीक है। तो यदि संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध कोई कानून बनाया जाता है तो उसे न्यायपालिका अवैध घोषित कर देती है। अब हम जानते हैं पीआईएल यानी कि जनहित याचिका, यह क्या है, किसे कौन दायरा दायर कर सकता है, एससी या एचसी यानी कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट कहाँ दायर होता है और इसके में क्या होता है। देखिए, जो देखिए, जनहित याचिका क्या है? कानून की सामान्य प्रक्रिया में यदि किसी व्यक्ति को कोई नुकसान हुआ है तब वह आसानी से अदालत जा सकता है। इसका मतलब है कि अधिकार अपने, यदि व्यक्ति अपने अधिकार का उल्लंघन होने पर किसी विवाद में फंसने पर इंसाफ का दरवाज़ा खटखटा सकता है। 1979 में इस अवधारणा में बदलाव आया था। इस बदलाव की शुरुआत करते हुए न्यायालय ने एक ऐसे मुकदमे की सुनवाई करने का निर्णय लिया जिसमें पीड़ित लोगों ने ही नहीं बल्कि उनकी ओर से दूसरों ने भी दाखिल किया था। ठीक है, क्योंकि इस मामले में जनहित से संबंधित एक मुद्दे पर विचार हो रहा था, इसलिए इसका नाम जनहित याचिका के आधार पर रख दिया। फिर हमने देखा कि ऐसे ही मुकदमों की बाढ़ सी आ गई जिसमें जनसेवा, नागरिकों, स्वयंसेवी संगठनों या गरीबों की जीवन शैली को अच्छा बनाने के लिए, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए कई प्रकार से जनहित याचिका हमें देखने को मिलती है। ठीक है, और जो हम जनहित याचिका देखते हैं तो जनहित याचिकाओं के माध्यम से न्यायालय ने अपने अधिकारों का दायरा बढ़ा दिया है। शुद्ध हवा, पानी, जीवन, सबका अधिकार इन्होंने दिया है। न्यायालय का मानना था कि जीवन समाज के सदस्य के रूप में अधिकारों के उल्लंघन पर व्यक्तियों को इंसाफ की गुहार लगाने की पूरी की पूरी आज़ादी है। न्यायिक सक्रियता का जो ये पहलू है, ये हमारी राजनीतिक व्यवस्था पर बहुत प्रभाव पड़ा है। इससे कई व्यक्तियों, विभिन्न समूहों को अदालत आने का अवसर मिला है। इससे न्याय व्यवस्था को लोकतांत्रिक बनाया गया है। जनहित याचिका की जिस तरीके से भी जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें न्यायपालिका के काम का, न्यायपालिका के काम को बढ़ाती भी है। अच्छा, इसका एक नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही पहलू है। देखिए, पॉजिटिव पहलू तो मैंने आपको बता दिया, नेगेटिव पहलू क्या है? यह न्यायपालिका के काम को बढ़ाती है। न्याय न्यायिक सक्रियता से विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिकाओं के बीच में, कार्यों के बीच में अंतर बहुत कम हो गया है। न्यायपालिका उन समस्याओं में उलझ गया है जिस पर जो काम होता है वह कार्यपालिका को करना चाहिए। ठीक है, मतलब ये न्यायपालिका का कार्य नहीं होता है कि वो आपके अधिकारों को दे सके, वह आपके अधिकारों का संरक्षण करती है, लेकिन आपके अधिकारों के लिए कार्य करना एक कार्यपालिका का कार्य है। लोकतांत्रिक शासन का यह अधिकार है कि जो सरकार है वह एक दूसरे की शक्तियों और क्षेत्रों का सम्मान करे, लेकिन न्यायिक सक्रियता या जनहित याचिका से इस सिद्धांत पे हमें लगातार आघात देखने को मिलता है। और एक और पॉइंट है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों में ही जनहित याचिका लागू की जा सकती है या उसको याचिका को घोषित किया जाता है। अब हम जानते हैं न्यायपालिका और संसद के बारे में, क्या क्षेत्र में इनके बीच में क्या टकराव होते हैं, किस प्रकार से इनके बीच में क्या संबंध है, ये हम जानते हैं। भारतीय संविधान में सरकार के प्रत्येक अंग की एक स्पष्ट कार्य क्षेत्र है। इस कार्य विभाजन के बावजूद हमें संसद में न्यायपालिका, कार्यपालिका के बीच में लगातार टकराव देखने को मिलता है। ठीक है, और यह टकराव भारतीय राजनीति का एक विशेष अंग हो गए, बन गया है। मतलब हमें कई बार ऐसा देखने को मिलेगा कि यह हमें कई बार इनके बीच में हमें टकराव देखने को मिलता है। न्यायपालिका ने अधिकार के मुद्दे पर सक्रियता तो दिखाई है, लेकिन राजनीतिक जो व्यवहार है उसकी प्रवृत्ति पर भी अंकुश लगाया है। इस कारण हमें ये देखेंगे कि न्यायपा न्यायिक पुनरावलोकन की स्थिति में जो दायरे थे अब भी वह उनके अंदर भी आ चुके हैं। भारतीय संविधान शक्ति के बंटवारे के सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है। हमने संपत्ति के अधिकार और संसद की संविधान के संशोधित करने की शक्ति के बारे में संसद और न्यायपालिका के बीच में टकराव के बारे में देखा था। देखिए, संविधान लागू होने के बाद संपत्ति का अधिकार पर रोक लगाने के बीच में संसद की शक्ति पर विवाद खड़ा हो गया था। ये हमें वहाँ पे देखने को मिलता है। इस मामले में न्यायपालिका ने अपना अधिकार जताया और इस पे विवाद हुआ था और न्यायपालिका ने अपना स्पष्ट कार्य क्षेत्र घोषित किया था वहाँ पे। और संसद में किस तरीके से संविधान को संशोधित करने की शक्ति के बारे में क्या दायरा है, संशोधित किस तरीके से किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, उसके मामले में भी न्यायपालिका का एक स्पष्ट विभाजन हमेशा वहाँ पे हमें देखने को मिलता है, इंटरफेरेंस देखने को कई बार देखना मिल, को मिलता है, ठीक है। फिर हम देखते हैं कि मौलिक अधिकारों को सीमित नहीं किया जा सकता। जैसे इसमें मौलिक अधिकारों की कई ऐसी चीज़ें हैं जो हमें जहाँ पे न्यायपालिका संसद या विधायिका के सीधे कार्यों में दखल देती है। नौकरी के आरक्षण के संबंधी कानून जो ये नियम बनते हैं उसको सीधे सीधे लोग दायर कर देते हैं, जिसके बीच में न्यायपालिका को या जो हमारे कोर्ट को वहाँ पे आना पड़ता है, उसके बीच में दखल देना पड़ता है। अब हम आते हैं कि 1973 में जो सर्वोच्च न्यायालय ने एक जो निर्णय दिया था, जिससे एक तरीके से जो उनकी जो उनका जो व्यवहार था या जो कह सकते हैं जो उनकी इमेज थी वो किस तरीके से बदल गई थी। देखिए 1967 से 73 के बीच में काफ़ी विवाद था, ठीक है, भूमि सुधार से संबंधी और इसके साथ साथ नौकरियों के आरक्षण के संबंधी और कई विवाद देखने को मिलते हैं जिनके बीच में फिर हम देखते हैं कि 1973 में सर्वोच्च न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण निर्णय दिया जो संसद के न्यायपालिका और संसद के नियमों के बीच में काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया। इसको हम केशवानंद भारतीय मुकदमे के रूप में प्रसिद्ध है, ठीक है, ये बहुत फेमस है। इस मुकदमे में में न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि वह संविधान का संविधान का एक मूल ढांचा है और संसद सहित कोई भी उस मूल ढांचे से छेड़छाड़ नहीं कर सकता है। संविधान संशोधन द्वारा भी इसको बदला नहीं जा सकता है। न्यायालय ने दो और काम किए। उन्होंने क्या किया, संपत्ति के अधिकार के मुद्दे के बारे में कहा कि यह मूल ढांचा नहीं है, इसलिए उस पर उचित प्रबंध प्रतिबंध लगाया जा सकता है। दूसरा, न्यायालय ने यह निर्णय अपने पास रखने का अधिकार लिया कि कौन सा मुद्दा मूल ढांचा है या नहीं है, इसका निर्णय सिर्फ और सिर्फ न्यायपालिका ही कर सकती है, ठीक है। मतलब अगर आपकी कोई भी कानून बनाती है सरकार तो यह इसका निर्णय लेने का अधिकार सिर्फ न्यायपालिका को है कि वह संविधान का मूल ढांचा है या नहीं है, ठीक है।
इसके साथ हमें यहाँ पे देखेंगे कि इसके अलावा भी हमें कई प्रकार के विवाद देखने को मिलते हैं, जैसे कि न्यायपालिका विधायक की विधायिका की क्रिया के नियमन और उसके हस्तक्षेप पे लगातार अपना विवाद देती रहती है। इसके साथ हम आज के समय में ये देखेंगे कि न्यायपालिका बहुत बार टिप्पणी कर देती है जो नए कानून बनते हैं या उन चीज़ों के बारे में, जिससे कई बार हमें उन लोग संसद और न्यायपालिका के बीच में टेंशन देखने को मिलती है। अब हम जानते हैं रिट के बारे में। भारत के संविधान ने न्यायालय को कुछ विशेष शक्तियाँ और अधिकार प्रदान की है, जिसके द्वारा न्यायालय इन शक्तियों का प्रयोग करके किसी व्यक्ति, अधिकारी या को किसी कार्य से करने से रोकने का निर्देश देती है। इसी को हम निट रिट कहते हैं, ठीक है। ये संविधान के तीसरे भाग के अनुच्छेद तीन बत्तीस और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के लिए किया गया है, ठीक है। पांच प्रकार से रिट जारी कर सकता है: बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण या अधिकार परीक्षा। अब हम सबसे पहले जानते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण को। इसका अर्थ है कि शरीर सहित पेश, यानी कि किसी भी व्यक्ति को जब गिरफ्तार किया गया है तो न्यायालय बंदी प्रत्यक्षीकरण का आदेश देता है। इसका अर्थ है गिरफ्तार करने वाले व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर ही अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश करने का अनिवार्य रूप से आदेश दिया गया है, और यदि अगर अवैध तरीके से वह गिरफ्तार पाया जाता है तो उसे छोड़ दिया जाता है। फिर आता है परमादेश। परमादेश का अर्थ है हमारा आदेश है। यह आदेश तब जारी किया जाता है जब सरकार या कोई उसका उपकरण या अथवा अधीनस्थ जो न्यायालय है वह अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने में असफल रहता है, तब न्यायालय इस प्रकार से आदेश में कानूनी कर्तव्यों के पालन करने का आदेश देती है। फिर आता है उत्प्रेषण। सर्वोच्च न्यायालय अथवा उच्च न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालय, ट्रिब्यूनल या अर्ध न्यायिक जो भी प्राधिकरण है उसको यह आदेश को रद्द करने के लिए उत्प्रेषण रिट का को जारी किया जाता है। फिर आता है प्रतिषेध या निषेधाज्ञा। इसका अर्थ है कि स्टे ऑर्डर, इसे हम सिंपल लैंग्वेज में स्टे ऑर्डर के नाम पर जा सकते हैं। इस अधिकार के द्वारा उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय अपने अधीनस्थ न्यायालय को कार्यवाही रोकने का आदेश देती है। इसको जारी करने के बाद अधीनस्थ न्यायालय में कार्यवाही को समाप्त कर दिया जाता है। फिर आता है अधिकार परीक्षा। अधिकार परीक्षा का अर्थ है आपका अधिकार क्या है। यह रिट तब जारी की जाती है जब कोई व्यक्ति किसी किसी सार्वजनिक पद पर बिना किसी अधिकार के कार्य करता है तो न्यायालय इस रिट के द्वारा उसके अधिकार की जानकारी प्राप्त करती है और यदि व्यक्ति से वह संतुष्ट ना हो तो उसके न्यायालय द्वारा उसके कार्य पर रोक लगा सकती है। अच्छा, रिट कौन जारी करता है? यह अधिकार सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के पास है, अधीनस्थ न्यायालय और जिला न्यायालय के पास नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय के पास अनुच्छेद बत्तीस में और उच्च अनुच्छेद बत्तीस और दो सौ छब्बीस के तहत यह रिट जारी करने का अधिकार प्राप्त किया गया है।
ठीक है, तो चलिए आज आते हैं हम अपने प्रश्न की तरफ। आज का प्रश्न था कि संविधान में न्यायपालिका का क्या कार्य है, तो इसका उत्तर है संविधान की व्याख्या करना और विवादों को हल करना। यह दोनों कार्य उच्चतम न्यायालय के संविधान में न्यायपालिका का हमें देखने को मिलता है। ठीक है, तो न्यायपालिका जिस तरीके से आपने देखा कि हमारे रोल के लिए हमारे संविधान में बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी जो लोकतांत्रिक संरचना में इसकी भूमिका का बहुत बड़ा योगदान है। न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका के बीच बीच के मध्य कई बार विवाद उठते हैं, जिसके बावजूद न्यायपालिका की साख हमेशा से बढ़ी है। इनसे कुछ अपेक्षाएं भी हैं, कुछ लोग क्या बोलते हैं, लोगों की उम्मीदें भी हैं। लोग हमेशा क्या न्यायपालिका पर भारत का बहुत भरोसा है, भारत की जनता का बहुत भरोसा है। भारतीय न्यायपालिका अपनी स्वतंत्रता के लिए जानी जाती है। अनेक निर्णयों के माध्यम से न्यायपालिका ने संविधान की नई व्याख्या दी है और नागरिकों के अधिकारों की रक्षा की है। जैसा कि हमने इस अध्याय में देखा कि लोकतंत्र वास्तव में विधायिका और न्यायपालिका के बीच में एक बहुत संवेदनशील संतुलन पर आधारित है, जिसमें इन दोनों को अपने संविधान की सीमाओं के अंदर रहकर ही कार्य करना पड़ता है। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group से जुड़ें। Thank you so much.